नमस्कार, आप देख रहे हैं NATION NEWS. मैं हूं आपका दोस्त, आपका साथी विष्णु स्वरूप। आपको याद होगा फिल्म मदर इंडिया, आपको याद होगा बंकिम चंद्र की वह उपन्यास जो किसानों के विद्रोह के ऊपर आधारित थी। प्रेमचंद जिस, जिसने किसानों के हकीकत को गोदान में अक्षरश उतारा था, तब से लेकर अब तक ग्रामीण भारत और किसानों की पृष्ठभूमि पर कोई तवज्जो देने का काम नहीं हुआ, किसी ने इसको गंभीरता से नहीं सोचा, जबकि यह पूरा का पूरा विषय आज तक विमर्श का केंद्र बिंदु रहा था। जिस संसद में 136 सांसद किसान हों, उन्हें किसानों के दर्द को भला कैसे समझाया जाना चाहिए? और सरकार यदि सहभागिता की बात करती है तो इस तरह के गंभीर कानूनों पर कोई किसान नेताओं के सामूहिक विचार पहले क्यों नहीं लिए गए? आज विरोध की बातें हो रही है। किसान खेत खलिहान छोड़कर सड़कों पर उतर चुके हैं। कई दौर की वार्ताएं विफल हो रही है। जब देश में MSP के लिए 55 साल पहले कानून बना, तो आज इसी कानून के रूप में क्यों नहीं इसे फिर से लाया गया या इस पर कोई बड़ा विमर्श करके इसे अमली जामा पहनाया गया? आज तक इसे कानून के रूप में क्यों नहीं लाया गया? आज सरकार से लिखित कानून बनाने की मांग हो रही है। विपक्षी पार्टियां किसानों के नाम पर गिल्ली डंडा खेल रही है। अब यदि बिहार की बात करें तो पैक्स को लोग बिचौलिया तक कह देते हैं। न्यूनतम समर्थन मूल्य अर्थात अठारह सौ अड़सठ रुपये होने के बावजूद नमी के नाम पर भी कमीशन खोरी हो जाती है और बोरों के भी पैसे ले लिए जाते हैं। बिहार में किसानों की स्थिति और भी बुरी है, क्योंकि यहाँ कोई अनाज मंडी नहीं जो इन्हें पंजाब और हरियाणा की तरह लोन मुहैया कराए। तभी तो छोटे किसान पंजाब और हरियाणा की मंडियों में मजदूरी भी करते आते हैं और कोई दल आज तक इस दर्द को नहीं समझा, पर तमाशा बखूबी कर रहा है। दूसरी बात, कॉरपोरेट जगत को एक आदत सी पड़ गई है बैंकों से पूंजी लेकर के उसे डकार जाने की। तो MSP पर जो बात सरकार कह रही है कि किसानों को उसके मूल्य मिलेंगे और किसानों का यह मांग कि यह लिखित आश्वासन केंद्र सरकार दे कि जो न्यूनतम समर्थन मूल्य है उस पर 23 से 28 फसलों को पूरी तरह सुविधा मिले, उसकी पूरी कीमत मिले। लेकिन कॉरपोरेट क्या ऐसा कर पाएंगे? क्या आप ऐसा सोचते हैं? क्योंकि इन कॉरपोरेटों को तो पूंजी डकारने की और बैंक को खोखला करने की आदत सी पड़ गई है। संसद में बैठे हुए सांसदों में 136 ऐसे सांसद हैं जिन्होंने अपना पेशा कृषि को बताया है, तो क्या वो सामने क्यों नहीं आकर किसानों की उन भावनाओं को समझने का काम किया और उनसे अपने दर्द को SRAKAR तक पहुंचाने का काम किया, वो मौन क्यों है? यह भी सवाल बड़ा है और इस सवाल पर पूरी जनता की आंख टिकी हुई है कि ये 136 SANSAD किसानों की भावनाओं को कैसे समझते हैं और SRAKAR तक किसानों के दर्द को कहां तक पहुंचा पाते हैं और इसमें कहां तक उन्हें सफलता मिलती है। और बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए NATION NEWS.